नमस्कार शुब 24 नूज प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ हजय कुमारी आईए रुख करते हांज की खबरों का। श्रीक खड़े वाले बाला जी मंदी अरविन नगर कबीर मार्ग बनी पार्क में एक शाम बाला जी के नाम कारेकरम कायोजन किया गया। कारेक्रम में स्वामिश्री बाल मुकंदा चार्य जी महाराज हाथोस धाम के सानीध्य में संपन हुआ कारेक्रम के सेंजुक ने बताया कि सुबह 10 बज़कर 15 मिनट पर भव्य कलश्यात्रा निकाली गए शाम 6 बज़कर 15 मिनट पर सामुहिक सुन्दरकार्ट पार्ट और सामुहिक हनुमान चालिसा पार्ट कायोजिन किया जाएगा जिसमें अजारों की संख्या में भगतों ने भाग लिया उसके बाद चार बुजानात की भव्य महारती कायोजिन किया गया सौमिश्री बालमुकंदाचार्य जी महाराज हाथोस धामनी सुन्दरकार्ट पार्ट रहनुवान चालिसा के महतु पर प्रकाश डाला इस अवसर पर गोपाल भाई, ओपी बडाया, महेश वादवानी, अशोक चोधी, नितिन अगरवाल, शंभू दयाल अगरवाल, विकास पोट्या सूरज जाटावत, अशोक चाटावत, शुभम अगरवाल, राजेश चोधी, भगवान चोधी, यश जार्ट, अक्षत अग करवा रहे हैं, यह टमाटर महराश्टर से लाए गए हैं, हर वैक्ति को दो किलो टमाटर दिये गए, जैपुर से आनन्द जगरवाल की खास रिपोर्ट मेरा नाम राकेज भुया है, मैं ब्रांक नेजर, NCTF यापुर, आज असी रुपे किलो शुरा आज सेट्राविश अगरवाल की जारा हैं, उसके बाए हैं, असी रुपे किलो टमाटर हम बेज रहे हैं, यह परसों का रेक था वो नबे रुपे बेज रहाता, NCTF, आज हम हम असी रुपे बेज रहे हैं, और यह टमाटर जो है, आपको महास्ता से आ रहा है, और आज जो गाड़ी आई है, वो बाइच से कोविश्तन की गाड़ी है, जो हम 10 डेस्टिनेशन पर जैपो में इसको प्रोवाइड कर रहे हैं, और 18 जी चेजी और मैक्सिमम जो है, पर जावड ऐसे चेंग कर से इसको बदिस्क जब रहे हैं, जावडी आजब जाड़ी के रहे हैं, और आज जो है जैपोर के लिए है, जाफ़ देखी लिए, तो बड़ी जाड़ी आने वाल इगे हैं, कल आम 20 डेस्टिनेशन इसको लोगा है, जाल आब 20 डेस्टूरी आई, आ यह कि मखेटेयर भी हुखे, इंस अधोज हो जा पर लाम हो जा जा कि आका को HAka की किरा हमकी दर्फीज हुआ कॉछ जी हम परेखक चार्थ से 2,000 अधोपोगा कर दोगेर तैनेुन ष्के चार्विड को कर ऑने मार्व हो तो पुब को और बेने रिके हम को तो भी कम है तो बैस तो आज तरह की रेटे सही रहेंगी आपकी आप फिर उसमें इसमें प्रॉक्रिशन का रेट है तो अगर आप रिटेल में आते हैं तो वही रेट जो आपको 40-50 बढ़े बढ़े लापा हैं एक साथ से एक सी रुपर ने गरीम में जिक रहे हैं तो इसमें असी रुपर अगर जिक शेत्र को सुचारू नहीं क्या गया लूणी नदी शेत्र में बहुको सुचारू करने की मांग को लेकर उखन अधिकारी को ग्यापन सो पगया है इस तोरान सरपंच गिर्धारी लाल सेनी एडोकेट आशिश पुरोहित रामनिवास भाटी पुखराज आवला रामनिवास डा को रोका जाते तो लिए लगाए इस जानगारी है हमारे सामने उसको लेकित दीटित ताप कानाल से जिलडार मालिश इसके बारे में ग्यापन दिया और क्या जानगारी है उसके बारे में सब्सक्राइब करने वालों कुछ कमी रखे गई सर्क बनाते हैं उन्होंने उस मिठी को पुरा नहीं है पर जो समझता हुआ किस बहस पर क्या समझता हुआ उस बाड़े में जोगी जिर्वजे से पानी रुक रहे जो पीला है उसको अठाए आता दुआ तो यह समझता हुआ था हमारे वर उस समझते घरवज़ार वार कारवई काम नहीं है तो अब वापस किस बाड़े के रहे हैं कि हमने वापस की बुड़वालों को भी जुड़ा लिया आए पर शासन पूरा मुष्टे द रहेगा पर हम उस काम हुआ शिव भक्ती की विशेश महत्वता के चलते सावन सोमवार के दूसरे दिन सोमवती अमावस्टे के साथ में होने से इस दिन का धार्मिक महत्व और बढ़ गया सोमवती अमावस्टे के धार्मिक महत्व को देखते वी रियानबाडि कस्भी समीत आसपास के शेत्र में शिव भक्त मंदिरों में भगवान भोलेनात का जला भिशेक किया तो कहीं ओमन में शिवाय के जैकारी समेत भक्त पंचमरित धतूरे बेल पत्र आग के फूलों से शिव का भिशेक किया इसी क्रम में याबडी से कावडियों का दल पुशकर जल लेने पहुंचा पैदल ही पुशकर से जल लेकर रियानबाडी पहुंचे सुनिल सिक्वास ने जानकारी देते हुई बताया कि किशन बाबा धोने के महन बलरामगीरी महराज के सानिध्य में सूरियास के शिव भक्त दीजी के साथ जल लेकर दारा दर्बार स्थित्य शिव मंदिर में पहुंचे हुँ जलाबी शेक किया अजमेर के महापोर ब्रजलता हाडा ने जिला कलेक्टर को ग्यापन सोपा ग्यापन में बताया कि नगर निगम अजमेर द्वारा एलिवेटेड रोड के मध्या पार्किंग का टेंडर किया गया अजमेर शेहर के मुख्यमार बोपर हर 25 मिलिटर पर एक गली का रास्ता खुलता है और अजमेर शेहर मुख्यमार के साथ साथ छोटी छोटी गलीों से जुड़ा शेहर है इस कारण पूर में कभी इन सड़कों के मध्या पार्किंग नहीं रही ऐसे में आम जनता व्यापारियों जन प्रतिनिदियों के भावना के मध्य नजर एलिवेटेड रोड के मध्या पार्किंग का निरने निरस्त करवाया जाए अजमेर से हमारी समाध दाता आशाख खीची की रिपोर्ट कुछ दिन पहले टेंडर हुआ था पार्किंग का तो सभी व्यापारी मेरे पास आये थे कि मैडम एक तो रोड सकड़ा है और फिर दूसरा पार्किंग नग जाएगी तो फिर लोगों को जो आते हैं दुकान पर उनको गाड़ी खड़ी करने के लिए और वो जगे नहीं मि दूसरा पार्किंग के लिए किसी काम के लिए तो वह पार्किंग के लिए पैसा नहीं देगा तो यह पार्किंग के लिए पैसा नहीं देगा तो यह पार्किंग के लिए तो मैंनों पार्किंग केंशिल भी करवाती थी पिर अभी कलक्टर साब ने वापस पार्किंग भी चाबू करवाती है मैंने भी लेटर लिखा उनको और कहा भी है कि पार्किंग इंडेस्ट की जाए और हम पार्किंग पूरी इंडेस्ट करेंगे क्योंकि रोड बहुत सकड़ी है और इस तरह देखते वह गलिया निकलती है सड़कों पर से अंदर जाती है तो उस दर जो है र फर जोट दुखाने को पान की जाए की तो कोई दो मिट के लिए पान लेने या लुटका लेने चाइपी ने रुखे गा तो पार्किंग की लिए पसाथ नियुक्त करने तो इस तरह से देख ब्यापरे तो बहुत अब होगा और पबलीक भी जहां व्यापरे को आईगी जल पूरे प्रदेश में तूल पकरता जा रहा है पूरे प्रदेश में ABVP कारेकरताओं का प्रदर्शन देखने को मिल रहा है इसी क्रम में अजमेर में ABVP के महामंत्री उदैसिंग शेखावत ने राजेपाल के नाम ग्यापन सौपा ग्यापन में बताया कि JNVU जोदपूर के पुराना परिसर में होकी ग्राउन में नाबालिक के साथ हुई गैंगरेप की घटना की अखिल भारते विद्धार्थी परिशत निंदा करता है और आरोप्यों को फासिकी सजा दिलाने की मांग करता है साथ ही कहा कि राजस्थान में कॉंग्रेस नेत्रतव वाली राजस सरकार द्वारा परिशु की सुरक्षा को पूरी तरह से अंदेखा क्या जा रहा है आज अखिल भारती विद्धार्थी परिशत ने अजमेर कलेक्टर चाहब को ग्यापन दिया है जिसके अंदर हमारी परमुख मांग रही है कि अखिल भारती विद्धार्थी परिशत विश्व का सबसे बड़ा चातर संगटन है इसकी छवी को दुमिल करने के लिए जोधपूर की DCP अमरता दुवन ने जिस परकार से बाँ हुए गेंगरेप के अंदर ABPP का नाम लिया है इसलिए उनके इस बात को लेकर आज विद्यारती परिशद में अजमेर कलेक्टर को ग्यापन दिया है कि उन्होंने जो बयान दिया है उसका खंडन किया जाए और हमारे जो आरोपी हैं उनको सक्त सक्त सजा दिया है आरोपी की फास से कोड़ चला कर उनको सक्त सजा और जल्द सजा दिया है और फासी की सजा दिया है था सी कि सजा से कम उनके लिए सजा नहीं है क्योंकि मंदिर के अंदर मन्दिर दिंगी घहिण करना कर रहे हैं रिड़ार्य McDy जाधी किश्य करण किजी मजब कि नहीं हो سकते इसलिए उनको कड़ी से कड़ी सजा देनी चagnac प्रफासी की सजा देकर उन्हों आरोपियों को जल्द से जल्द फासी प्लत करना चाहिए उद्यसिंग शेकावत महानगर मंत्री अजमेर महानगर एब इस जाले के अंदर जो नाबालिक शाथराथी उसके साथ समय कुछ करहा हुआ उसको लेके राज्यपाल के नाम क्लेक्ट सब्सक्राइब करने का अंदर उसका फाइदा उटाने के लिए इन्होंने शाजित करिए संग्टन को दुर्मिल करने का प्रियास करा लेकिन इनका दोरा चेरा इनके सहरे को सब्सक्राइब जैपूर में त्रिते श्रेने शिक्षक एक्ता मंच द्वारा सहक कारिता भवन के पास सधर्ना स्थल पर त्रिते श्रेने शिक्षक लाम बंध हुए राजस्थान शिक्षासंके प्रदेश अध्यक्ष आर्ची जाखट ने बताया कि राजस्थान में चतूर्थ श्रेनी करमचारे से आई एस आर एस तक सभी कालेंडर के करमचार यहोर अधिकारियों के इस थाना अंत्रिन पर राज्यस सरकार द्वारा कई बार किये गए लेकिन शिक्षकों के साथ भेदभाव क्या जा रहा है जीते श्रेनी शिक्षक पिछले दस से पंद्रे सालों से घरों से दूर विभि अधिक्ष नरेंद्र चोधली ने बताया कि सरकार ने चुनावे गोश्नपत्र के अनुसार संवीदा कर्मियों को स्थानांतरन करने का वादा क्या था जो आज तक पूरा नहीं कर पाई आई एस पैटरन में संशोधन करते हुए पूर्ण सेवा को एक वर्ष मानते हुई स्कैनिंग्स थाई क्या जाए जिस विभाग में अभी तक संवीदा सेवा नीमों में प्रतिक्रिया पूरी नहीं हुए अतै सरकार से हम चाहते हैं कि हमारी मांगे पूरी करें नहीं तो हम धन्य स्थल पर डटे रहेंगे जब तक कि हमारी मांगे पूरी नहीं हुजाती नाजयस्तान सर्कार ने सकता में हमें से ब ٹले राजयस्तान के अपने मेनिफेस को Center की आठा पहले महुंदा है इसको व्रांद ओंकी हमारा जो मृत्ग है हमारा जो पादा है एक प्रवश्त even को आदरा है और नाजस्तार्ण सपरकार ने तमान संद्कर्य वर जैओ करने है लुग कोड़ आ फेए कब करने है take on yam dogs लाग今日 हम बरने सिरकार कई जर वर दैने जो假 विश्टार विड़ाワतर पुड़िया कि अधिए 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 अध अजमेर बीजेपी ने नहीं सहेगा राजस्थान अभियान और विभिन मुद्दों को लेकर पूर्व प्रदेश अध्यक्ष अरुण चतुर्वेदी ने प्रैस वार्ता की जिसमें अरुण चतुर्वेदी ने कहा राजस्थान दुषकर्म के मामले में अवल नंबर पर है ज जोएगा इसके साथ ही कहा कि भारते जंता पार्टी हर वार्ड में F.I.R. कैम्प लगाएगी और पीडित वेक्टी अपनी F.I.R. दर्ज करवा सकता है और इन सबके संक्लन को लेकर हम सरकार को जगाने का प्रयास करेंगी और साथ साथ ही कहा कि भाजपा जंता से सुझाओ भी लेगी कि भाजपा सरकार में आये तो किस प्रकार के कारे करने चाहिए और 15 दिन के नहीं सहिका राजस्थान अभियान के तहट मशाल जुलूस प्रभात फेरिया निकाली जाएंगी इस तोरान सरकार का फेरिकार घर घर तक पहुंचाने का काम भी करेंगी आज में से हम मारी स्वादाता आशाग ठीची के लिफोर्ट अभी चार दिन पहले है किसानों का इस बड़ा प्रदर्शन जिन्यों में किया और आर्पीएस्टी और बोल्ड अप्टेंग जो पीपर लेक के मामले में राजिस्तान में दोनों केंद्र हैं ऐसे जोनल के में लेकर करके कल एक बला प्रदर्शन जिवाँ का अर्पीएसी के उपर होगा पहले सभाव वोहां से अस्वाद कोने के बार रही चलूओगी जो आर्पीएसी पे बड़े प्रदर्शन के रुपाएं कल्मिनेट होगी इस सरकार गुंडी बेरी है पूरी तर थे उनसे किसी पतार की प्रस्ता चीए लगातार असा लगता है कि सरकार के इसारे पर एक एक करके ठीक रही जो रहें क्या मदूख कर भगा छावगा जिर्के सरकार से सीब्सेटर सीब्स्तार जूड़े हैं वो इन मामलों में एक तरके निकल जार को घाएं किसी को पर बैठते हैं, उसके बाद भी अफ़ायर नहीं होती है, ऐसे सब विच्वों को लेकर के बाते हैं तापाटी, हर वाड में फ़ायर के कंप लगाईगी और पीडित वक्ति अपने फ़ायर को जब कर सकते हैं, उन सब के संकलन को लेकर के, हम सारे उस अपड़ार को लगाने का खबर राजस्थान के गंगानगर के पदमपूर से है, पदमपूर के गाउं 43 आरबी में देवर ने भावी के सीर में फावडा मार कर हत्या कर दी, हत्या के बाद आरोपिक खुद पुलिस थाने पहुंचा, पुलिस ने मोके पर FSL की टीम को सुचना दी, वहीं प्रेशिक्षू आरपियस सोनू चोधरी भी मोके पर पहुंचे